नमस्कार, JANBHAWANA TIMES में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। भारत राष्ट्र समिति यानी बीआरएस की संसदीय दल की बैठक 29 जनवरी को हैदराबाद में होगी। मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव रविवार को दोपहर एक बजे प्रगति भवन में बीआरएस संसदीय दल की बैठक की अध्यक्षता करेंगे। बीआरएस संसदीय दल के सदस्य 31 जनवरी से शुरू होने वाले संसद के आगामी बजट सत्र के लिए पार्टी की रणनीति पर चर्चा करेंगे। केंद्रीय बजट 1 फरवरी को पेश किया जाएगा। पार्टी अध्यक्ष सत्र के दौरान उठाए जाने वाले मुद्दों पर भी सांसदों को जरूरी निर्देश देंगे। बैठक दोपहर बाद शुरू होगी और इसमें उन मुद्दों की पहचान की जाएगी जिन पर पार्टी के सांसदों को केंद्र सरकार को घेरने की जरूरत है। प्रदेश में उच्च आवंटन के लिए केंद्र पर दबाव बनाने और केंद्र से राज्य के लंबित बकाये की जारी करने की रणनीति पर काम करेंगे। इससे पहले सीएम केसीआर ने जुलाई 2022 में टीआरएस संसदीय दल की बैठक की अध्यक्षता की थी। बीआरएस सांसदों को Telangana के प्रति केंद्र सरकार के भेदभाव और सभी क्षेत्रों में जन विरोधी नीतियों से लड़ने का निर्देश दिया गया है। राज्य सरकार ने इनोवेटिव और क्रांतिकारी कार्य योजनाओं को अपनाकर कृषि, सिंचाई और इससे संबंधित क्षेत्रों में प्रसिद्धि पाई थी, जिससे राज्य देश में धान के अग्रणी उत्पादन के रूप में उभरा है। हालांकि केंद्र सरकार राज्य में उत्पादित धान की खरीद नहीं कर रही है। इसके अलावा मिल मालिकों को काफी असुविधा हो रही थी। मुख्यमंत्री ने दोनों सदनों में केंद्र सरकार की किसान विरोधी नीतियों के खिलाफ लड़ने के लिए सांसदों का मार्गदर्शन किया। कृषि क्षेत्र के अलावा मनरेगा के इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन में राज्य देश में अग्रणी रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि एनआरईजीएस का अच्छा इस्तेमाल करते हुए Telangana सरकार रूरल एरिया में कई कार्यक्रम चला रही है और राज्य सरकार की तरफ से किए गए सोशल ऑडिट की सराहना करने के अलावा केंद्र सरकार की ओर से भी इसकी सराहना की गई है। इस संबंध में केंद्र सरकार की ओर से राज्य को कई पुरस्कार भी प्रदान किए गए हैं, लेकिन केंद्र सरकार अब एक अलग दृष्टिकोण अपना रही है और निहित स्वार्थों के साथ राज्य में मनरेगा के कार्यान्वयन में समस्याएं पैदा कर रही है। बाकी खबरों के लिए आप हमारे website W W W dot the J B T dot com को लॉगिन कर सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए JANBHAWANA TIMES। नमस्कार।